अरब देशों के बीच मिडिल ईस्ट में मौजूद Israel में सुबह सात बजे से ही सायरन बजने लगे। 5000 रॉकेट Gaza पट्टी से उड़कर Israel पर अंगारों की तरह बरसने लगे। Gaza पट्टी से सटे इजरायली गांवों, कस्बों और शहरों में चीख पुकार सी मच गई। 160 के करीब लोग मारे गए, हजार से ज्यादा लोग घायल हो गए। Israel पर यह हमला आतंकी संगठन Hamas ने किया था। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Hamas क्या है, हमला क्यों हुआ, Israel फिलिस्तीन की जमीन को धीरे-धीरे कैसे निगल रहा है, फिलिस्तीन को कैसे छोटी सी जगह पर समेट दिया गया, अपनी ही जमीन पर कैसे फिलिस्तीन यानी Palestine Israel के रहमो करम पर है। दोस्तों, Israel में आतंकी संगठन Hamas और फिलिस्तीन की लड़ाई को समझने के लिए आपको सबसे पहले फिलिस्तीन का ये मैप देखना पड़ेगा। नक्शे के बीच में देखेंगे तो आपको jerusalem दिखाई देगा, समुद्र के किनारे पतला सा इलाका गाजी पट्टी दिखाई देगा और यहाँ Hamas के लड़ाकों ने अपने ठिकाने बना रखे हैं और बीच में यहूदी, muslim और ईसाई तीनों धर्मों के पवित्र स्थान हैं। बगल में वेस्ट बैंक दिखाई दे रहा है, इसे ही फिलिस्तीन कहते हैं। हालत ये हो गई है दोस्तों कि फिलिस्तीन नक्शे पर अपने नाम के लिए तरस गया है। ये देखिए, ये नक्शा फिलिस्तीन के खात्मे की पूरी कहानी खुद ब खुद कह रहा है। इस नक्शे में पीला भाग कभी फिलिस्तीन हुआ करता था। धीरे धीरे साल बदलते गए और पीला भाग खत्म होता चला गया। पीले फिलिस्तीन को हरा Israel धीरे धीरे करके निगलता गया। दोस्तों, बात साल 1948 की थी जब यहूदियों का नया नया देश Israel फिलिस्तीन के हिस्से में बनाया गया। यूएनओ ने बेलफोर डिक्लेरेशन के तहत यहूदियों के लिए अलग देश बनाए जाने का प्रस्ताव रखा, जिसे स्वीकार कर लिया गया, जहां 48% भूभाग फिलिस्तीन को दिया गया और 44% भूभाग नए बने Israel के हिस्से में आया, जबकि 8% jerusalem का हिस्सा यूएनओ ने अपने कंट्रोल में रखा। यहूदियों के लिए अलग देश बनाए जाने से आसपास के अरब देश और तब का फिलिस्तीन गुस्से में थे। दोस्तों, Israel पर 6 अरब देशों ने मिलकर हमला किया, लेकिन Israel के आगे 6 अरब देशों को घुटने टेकने पड़े। दुनिया में Israel ऐसा अकेला उदाहरण है जो अपने देश के लोगों पर हुए जुल्म पर दुनिया के किसी भी भाग में जाकर बदला लेता है। ऐसी छवि बना ली Israel ने, पढ़ाई लिखाई के दम पर भयंकर ताकत हासिल कर ली। तो पहले युद्ध के बाद जहां तक Israel आगे बढ़ा था वहां तक के फिलिस्तीन पर कब्जा कर लिया। तब से हर हमले के बाद Israel फिलिस्तीन की जमीन छीनता गया और फिलिस्तीन वेस्ट बैंक के भीतर अपनी जमीन को तरस गया। दोस्तों, पहले कितना बड़ा फिलिस्तीन हुआ करता था और आज कितना बचा है। बस पुराना फिलिस्तीन लेने के लिए ही पूरी लड़ाई चल रही है। Israel फिलिस्तीनियों को वेस्ट बैंक के एक इलाके में समेटता जा रहा है। दो साल पहले इसलिए Israel और Hamas के बीच युद्ध छिड़ गया था क्योंकि jerusalem के इलाके से Israel muslim लोगों से घर खाली करवा रहा था। तब 38 लोग मारे गए थे। Israel फिलिस्तीनियों को प्रताड़ित करके पीछे भगाता रहता है और अपने लोगों को बसाता रहता है। इसी का बदला लेने के लिए आतंकी संगठन Hamas, या फिर ये कहें कि अपने आप को फिलिस्तीन की सेना कहने वाला, अपने आप को फिलिस्तीन का रक्षक कहने वाला Hamas Israel पर हमला करता है।
Hamas कहता है कि वो अपने लोगों की सुरक्षा के लिए Israel पर हमले करता है। दोस्तों, Israel और फिलिस्तीन के बीच jerusalem के लिए और पूरे फिलिस्तीन को बचाने के लिए संघर्ष चलता रहता है। jerusalem दोनों के लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि jerusalem में मक्का मदीना के बाद सबसे पवित्र स्थान मस्जिद अल अक्सा है। jerusalem ईसाइयों का भी पवित्र स्थान है। कहते हैं कि यहीं पर ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था, यहीं पर वो फिर से जिंदा भी हुए थे। यहूदी कहते हैं कि यहीं पर उनकी वेस्टर्न वॉल है, यही उनका पवित्र स्थान है। वेस्टर्न वॉल का मतलब अगर आप नहीं जानते तो वेस्टर्न वॉल का मतलब एक दीवार से है। कहते हैं कि उनके मंदिर को रोमन्स ने तोड़ दिया था, वेस्ट में एक दीवार बच गई थी, उसी दीवार की तरफ मुंह करके यहूदी पूजा करते हैं, पत्थरों के बीच में कुछ चिट रख करके अपनी मुराद मांगते हैं, इसी को वेस्टर्न वॉल कहते हैं। jerusalem के पूर्वी हिस्से पर Israel का कब्जा है। jerusalem को Israel अपनी राजधानी बताता है और फिलिस्तीन कहता है कि ये हमारी राजधानी है। इस तरह से दोस्तों Israel की दो राजधानियां हो गई, एक jerusalem और दूसरी तेल अवीव। Israel तेल अवीव से सारे काम निपटाता है और jerusalem को अपनी राजधानी बताता है। दूसरी तरफ फिलिस्तीन की भी दो राजधानियां हैं, jerusalem और रामल्ला। फिलिस्तीन चाहता है कि Israel उन्नीस सौ सड़सठ वाली सीमाओं पर वापस जाए जो हमारा था, हमको वो हमें दिया जाए। लेकिन Israel जो फिलिस्तीन का है वो भी छीनना चाहता है। फिलिस्तीन के पास अपनी आर्मी नहीं है, अपना गोला बारूद नहीं है। फिलिस्तीन पर हो रहे जुल्मों का बदला लेने के लिए Hamas लड़ता है। Hamas को अमेरिका ने आतंकी देश घोषित कर रखा है, लेकिन एक तरह से आप Hamas को फिलिस्तीन की अघोषित आर्मी कह सकते हैं, क्योंकि Hamas फिलिस्तीन में चुनाव भी लड़ता है। इस बार Israel पर 5000 रॉकेट दागने के बाद Hamas के प्रमुख मोहम्मद दाइफ ने एक बयान जारी करके कहा कि Hamas ये ऐलान करता है कि अब बहुत हो चुका, ऑपरेशन अल अक्सा स्टॉर्म चालू हो गया है। हम दुश्मनों को पहले ही चेतावनी दे चुके थे कि इजरायली कब्जेधारियों ने हमारे नागरिकों के खिलाफ सैकड़ों नरसंहार किए हैं। इजरायली कब्जेधारियों की वजह से फिलिस्तीन के यानी हमारे सैकड़ों लोग शहीद हुए और घायल हुए। हम ऑपरेशन अल अक्सा स्टॉर्म की शुरुआत की घोषणा करते हैं। हमने दुश्मनों के ठिकानों, एयरपोर्ट, सैन्य अड्डों पर हमले किए और पांच हजार से ज्यादा रॉकेट दागे। इसके बाद इजरायली प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने कहा कि ये जंग है और ये जंग हम जीतेंगे। हमारे दुश्मनों को इसकी ऐसी कीमत चुकानी होगी जिसके बारे में उनको पता भी नहीं होगा। भारत ने भी इसे आतंकी हमला करार दिया है। मोदी जी ने कहा है कि इस आतंकी हमले से मैं स्तब्ध हूं। कठिन समय में हम Israel के साथ खड़े हैं। तो दोस्तों, फिलिस्तीन की अघोषित आर्मी Hamas Gaza पट्टी के इलाके से ऑपरेट करती है। भूमध्य सागर के किनारे वाली पट्टीनुमा एरिया पर Hamas का कब्जा है। दोस्तों, Israel में युद्ध छिड़ चुका है। Israel के आगे Hamas भुनगा भर भी नहीं है। जितनी भी लड़ाइयां अब तक हुई हैं, हर लड़ाई में Israel ने फिलिस्तीन से जमीन छीनी है। इस लड़ाई में भी Hamas की हार ही होगी और खामियाजा फिलिस्तीनियों को भुगतना पड़ेगा। दोस्तों, एनालिसिस वीडियो में इतना ही। चलते हैं, राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, पेज को फॉलो करना मत भूलिएगा। जय हिंद।